Welcome back friends, this is Current Affairs Funda. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे height and distance के कुछ बड़े क्वेश्चंस की, तो इनको आप डिफिकल्ट लेवल या हाई लेवल का नाम दे सकते हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके SSC, CGL, CHSL में पूछे जा चुके हैं और इवन टायर 1, टायर 2 हर एक एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस पूछे गए जिनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये दोस्तों वीडियो का पार्ट 2 होगा। एक मैं आपको बताना बात चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो आप पार्ट 1 देख लें, उसके बाद ये पार्ट 2 देखें, क्योंकि पार्ट 1 से रिलेट करता हुआ पार्ट 2 है। जो भी रेशियो के कंसेप्ट थे वो सारे के सारे हमने पार्ट 1 में बताए थे, अब उन सबका यूज यहाँ पर है। तो जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख, देख रहे हैं वो इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकॉन पर क्लिक करके आप हर एक वीडियो का अपडेट ले सकते हैं जो भी नई वीडियो यहाँ पर अपलोड होती है। तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक करें, चैनल को, अ, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। सबसे जो पहला क्वेश्चन है इसमें कहा गया है कि an aeroplane when flying at a height of 5000 metre from the ground passes vertically above another aeroplane at an instant. देखो क्वेश्चन में जितनी चीजें कही हैं उन सबका यूज डायग्राम के फॉर्मेट में करते चलेंगे। इसमें कहा गया कि एक एरोप्लेन जो है वो हाइट जो है 5000 मीटर की हाइट पर उड़ रहा है, तो कुछ इस फॉर्मेट में हम कह सकते हैं कि वो 5000 की हाइट पर यहाँ से यहाँ तक ये उड़ रहा है, ठीक है, यहाँ पर कोई एरोप्लेन उड़ रहा है। फिर वो क्या करता है, वर्टिकली पास करता है एक दूसरे एरोप्लेन को। तो जब इसमें कहा गया ना कि वर्टिकली एबव अनदर एरोप्लेन, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि कोई यहाँ पर एरोप्लेन है और उसके ऊपर ये एरोप्लेन उड़ रहा है, ओके, ये चीज कही गई है। फिर कहा गया when the angle of elevation of the two aeroplanes, मतलब कि इन दोनों के जो एंगल ऑफ एलिवेशन बनेंगे उनकी यहाँ पर बात की जा रही है। मतलब कि इस ये एक आपको ये वाला एंगल दिया है और एक एंगल ये दिया हुआ है। तो पहला जो है वो आपको, अ, यहाँ पर जो बाहर वाला है ये 60 डिग्री हो जाएगा और अंदर वाला 45 डिग्री, कुछ इस फॉर्मेट में है। तो इसको दोस्तों हम डायग्राम बना लेते हैं इसका। तो सबसे पहले हमने ये माना कि ये यहाँ से यहाँ तक जो हाइट है वो कितना है, 5000 मीटर, ठीक है। अब इसको हमने क्या किया कि ए पॉइंट मान लिया और इसको हमने बी मान लिया, इसको हमने सी मान लिया यहाँ पर। अब ये मुझे पता है कि सबसे पहले अगर बात की जाए कि यहाँ पर डिग्री कितना है 45 डिग्री और ये कंप्लीटली डिग्री कितना है 60 डिग्री, ठीक है, ये आपका समझ में आ गया। अब क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, the vertical distance between the aeroplanes at the instant is, मतलब कि ये पॉइंट जो है इसको आप डी मान लो, ए से डी के बीच में कितनी दूरी है, मतलब कि ये जो एरोप्लेन ऊपर उड़ रहा है, एक एरोप्लेन आपका यहाँ पर उड़ रहा है, तो इन दोनों के बीच में डिस्टेंस पूछ रहा है कितनी है, ओके। अब दोस्तों मैं क्या करूंगा कि मैं जो सी है इस पॉइंट को मैं ऊपर ले रहा हूं, क्योंकि अभी तक जो डायग्राम थे वो कुछ हमने अलग फॉर्मेट में देखे थे। जैसे मैं बताना चाहूँ, आप अभी कहेंगे कि आपने ऐसा कुछ डायग्राम देखा होगा, ठीक है, एक एंगल यहाँ पर, एक एंगल यहाँ पर, तो आप सी को अगर इस पॉइंट पर ले लोगे तो डायग्राम हमारा इसी फॉर्मेट में बन जाएगा, ओके। तो इसको हम इस फॉर्मेट में ही ले लेते हैं। अब देखो सी आपका यहाँ पर आ गया, अब जैसे ही सी आपका यहाँ पर आ जाएगा, ओके, तो ये वाला जो बी है ये आपका यहाँ पर आ जाएगा और ए आपका यहाँ पर हो गया और डी यहाँ पर हो गया, ओके।
अब देखो एंगल ऑफ एलिवेशन की अगर दोस्तों मैं बात करूं तो यहाँ पर ये जो है ये आपका 45 डिग्री है और ये हमारा 90 डिग्री है। तो अगर मैं इस वाले एंगल डी की बात करूं तो ये 90 है, 45 है, तो ये कितना हो जाएगा, ये भी आपका 45 यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये कितना बनेगा, 45 डिग्री, ओके। अब एक चीज ध्यान रखना कि ये 90 है और ये पूरा 60 है यहाँ से यहाँ तक का, तो 90 प्लस 60 कितना हो गया, 150। तो ये वाला जो एंगल ए है ये कितना हो जाएगा, 30 डिग्री। तो इस एंगल को हमने 30 डिग्री ले लिया। अब देखो क्वेश्चन पूरा सेम बन गया आपका। अब यहाँ पर क्या बनेगी कि बी से लेकर ए तक की, यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये कितनी है, 5000 मीटर है, ओके। अब क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, डी से लेकर ए तक, मतलब कि आपको ये वाली डिस्टेंस कैलकुलेट करनी है ए डी, ये आपको निकालना है, ओके। अब हम आप क्या करें कि जो हमने आपको 6 से 7 डायग्राम बताए थे, अब आप अपनी कॉपी को ओपन कर लें और उस फॉर्मेट में मैं आपको बता रहा हूँ कि जब आपका यहाँ पर 45 डिग्री है, ओके, तो ये हमें पता है कि साइन 45 कितना होता है, वन बाई रूट टू आपका होता है, ठीक है। साइन 45 की अगर मैं बात करूं तो साइन क्या होता है आपका, साइन होता है पी बाई एच, ठीक है, परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाई हाइट। तो परपेंडिकुलर कितना हमारा है, ये आपका हो जाएगा कितना है यहाँ पर 1 रेशियो, ओके, और ये आपका कितना हो जाएगा रूट टू, तो ये आपका बाय डिफॉल्ट 1 बन जाएगा, ओके। अब आगे अगर बात की जाए नेक्स्ट प्रोसेस की, तो अगर आप ये बड़े वाले ट्रायंगल की बात करोगे सी बी ए की, तो ये आपका 30 डिग्री है। अब देखो 30 डिग्री वाले ट्रायंगल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपका 1 था और यहाँ पर क्या होता था, यहाँ पर आपका रूट थ्री होता था, ओके, ये ध्यान रखना। तो देखो ये आपका पोर्शन यहाँ से यहाँ तक कितना है, यहाँ से यहाँ तक आपका 1 है और यहाँ से यहाँ तक आपका रूट थ्री है, तो इतना वाला पोर्शन डी से ए तक ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा root three minus one, okay, यहाँ से यहाँ तक। ये चीज आपको समझ में आ गई। अब एक चीज का ध्यान रखना है यहाँ पर, सबसे पहली चीज क्या कि आपको ये ए से लेकर बी तक ये कंप्लीट आपको दिया हुआ है 5000 मीटर, तो हम कह सकते हैं रूट थ्री की वैल्यू 5000 दी है, तो यहाँ पर आप पुट कर दो root three equal to five thousand, okay. तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 5000 divide by root three. Question में पूछ क्या रहा है, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस पूछ रहा है, ओके। तो मतलब कि ए से लेकर डी के बीच में, तो ये क्या है ratio, root three minus one बचेगा, तो वन की वैल्यू ये है, तो आप अगर रूट थ्री माइनस वन की वैल्यू निकालोगे तो कितना आ जाएगा, 5000 divided by root three into root three minus one, ये चीज आपकी बन जाएगी यहाँ पर। अब इसको अगर आप फर्दर सिंप्लीफाई कर लोगे तो आप क्या करो कि इस रूट थ्री को अंदर भेज दो, तो root three by root three हो जाएगा, तो ये 1 हो गया, तो 1 माइनस वन बाई रूट थ्री बचेगा और 5000 बाहर हो जाएगा। या फिर आप इसको भी आंसर मान सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ऑप्शन देख लेना कि एक स्टेप इसको हम और फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हैं, वो किस फॉर्मेट में, जैसे कि 5000 इंटू रूट थ्री को हमने अंदर भेज दिया तो क्या हो जाएगा, root three divide by root three हो गया, minus one by root three, तो ये आपका क्या हो गया, 1 हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या निकल कर आएगा, 5000 into ये आपका आएगा one minus one by root three. तो ये भी आपका अगर आंसर दिया या दिया, इनमें से कोई दो में से एक कोई दिया होगा। अब दोस्तों अगर आप इसको बेस मेथड से बनाओगे तो सीरियसली ये एक से दो पेज आपके लग जाएंगे। आप देख लो अगर आपको बेस मेथड भी आता है, क्योंकि ये SSC CGL tier 2 का प्रॉब्लम है। अगर हमें रेशियो आते हैं तो हम इसको विद इन 1 मिनट में भी बना सकते हैं, उससे पहले ही बना लेंगे। सब कुछ डिपेंड करता है प्रैक्टिस के ऊपर आपकी। ओके, सेकंड क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करते हैं। अब देखो इस सेकंड क्वेश्चन में कहा गया कि two poles of equal height are standing opposite to each other. दोस्तों इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखना, इसमें कंसेप्ट जो है वो थोड़ा सा चेंज है। इसमें कहा गया दो पोल जो है इक्वल हाइट के हैं, बात क्या कंडीशन है, इक्वल हाइट के हैं और स्टैंडिंग अपोजिट एक दूसरे को, मतलब एक पोल यहाँ पर है फिर एक पोल आपका यहाँ पर है, कुछ इस फॉर्मेट में। फिर कहा गया है on either side of a road which is 100 metre wide, मतलब कि यहाँ से यहाँ के बीच में एक रोड है जो 100 मीटर वाइड है। फिर यहाँ पर एक बात कही गई है कि from a point between them on road, इस रोड पर कहीं पर मैंने मान लिया इस पॉइंट पर कहीं पर एक पॉइंट है और जिसमें एंगल ऑफ एलिवेशन दिया है, मतलब कि ये एंगल और ये एंगल, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एक थीटा बनेगा, एक थीटा आपका ये बनेगा, ये दो आपके दिए 30 और 60 डिग्री। तो इसको हम साफ डायग्राम बना लेते हैं तो डिजिटली इस फॉर्मेट में। तो ये एक, एक आपका पोल ये है, एक पोल ये है, दोनों इक्वल हाइट के हैं। ओके, अब कोई इस पॉइंट पर एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है तो यहाँ पर आपको 30 और 60 दिया है, तो आप किसी को भी कुछ भी मान सकते हो। इसको मैंने 30 मान लिया और इसको मैंने 60 मान लिया। ओके, नाम नेमिंग कर देता हूँ, इसको मैंने ए ले लिया और इसको मैंने बी ले लिया और इसको मैंने सी ले लिया, ठीक है। इसको आप डी ले लो और इसको आप ई ले लो। फिर क्वेश्चन पूछ रहा है the height of each pole in metres, मतलब कि हर एक पोल की हाइट आपसे पूछी है। अब ये कहा गया कि जब इक्वल हाइट के हैं तो दोनों की जो ये होगी वो सेम होगी, लेकिन ध्यान रखना दोस्तों अभी तक जितने भी डायग्राम हमने बनाए हैं वो एक सिंगल बेस को लेकर ही बने थे, एक सिंगल परपेंडिकुलर पर ही बने थे। देखो इस परपेंडिकुलर से ये डायग्राम बना था और इसी परपेंडिकुलर की हेल्प से आपका ये थीटा बनता था। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना कि जो आपका एसी परपेंडिकुलर है ये दूसरा है और डीई परपेंडिकुलर ये दूसरा है, तो दोनों के बेस अलग-अलग है। अब हमें इनको इक्वेट कैसे करना होगा ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान यहाँ पर रख लो। ओके, तो इसको मैं इसलिए थोड़ा इसमें टाइम लगेगा, इस क्वेश्चन को समझने में टाइम लगेगा, बाकी एक बार आप समझ जाओगे तो बहुत आसान होगा। ओके, अब यहाँ पर 30 डिग्री है, तो ये चीज मैंने आपको बताई थी जब कभी भी 30 की बात होगी, ठीक है, तो ये डायग्राम वाली लिस्ट आप ओपन कर लो, 1 2 और रूट थ्री ये था। और अगर इसी तरह से मैं 60 वाले की बात करूं, ठीक है, 60 वाले में, तो अगर दोस्तों 60 की बात करूं तो ये आपका 60 था। 60 में क्या था, जो आपका ये हाइपोटेनस था ये 2 था और जो बेस था वो क्या था, 1 था, और परपेंडिकुलर आपका रूट थ्री था, कुछ इस फॉर्मेट में था। अब इन दोनों का यहाँ पर इंप्लीमेंटेशन हमें करना बाकी है। अब एक चीज यहाँ पर ध्यान रखना कि सबसे पहले अगर मैं इस 30 वाले की बात करता हूँ तो ये आपका 1 हो जाएगा, 1 रेशियो, और ये ए से लेकर बी तक ये कितना आ जाएगा आपका, ये रूट थ्री हो जाएगा। इस 2 की कोई जरूरत नहीं, कहीं क्वेश्चन में पूछा नहीं गया, फिर भी आप यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं। अब मैं अगर 60 की बात करता हूं तो इस 60 वाले में क्या है कि ये वाला आपका रूट थ्री हो जाएगा और इस बेस की बी से डी तक बेस की बात करोगे तो ये कितना है, ये आपका वन है और ये आपका टू होगा, ठीक है। इसकी जरूरत कहीं नहीं पड़ेगी, लेकिन छोड़ दो। फिर क्वेश्चन आपसे हाइट पूछी गई है दोनों पोल की। अब यहाँ पर लॉजिक देखना, जब ए से देखो यहाँ पर दो डिफरेंट डायग्राम है, एक ए बी सी अलग है और आपका बी ई डी, ये दोनों अलग-अलग ट्रायंगल हैं, ठीक है। दोनों के परपेंडिकुलर भी डिफरेंट डिफरेंट हैं, लेकिन आपने क्या किया है कि दोनों इक्वल हाइट के हैं, तो मतलब कि वन और थ्री ये दोनों हमारे इक्वल हैं, ओके। तो यहाँ पर हम एक चीज समझ सकते हैं कि वन की वैल्यू क्या है, रूट थ्री। अब देखो जो ये वाला ट्रायंगल है बी डी ई, इसका रेशियो क्या है, ये रूट थ्री वन टू इस रेशियो में बन रहा है, तो मैंने इस रेशियो को इस वन के इक्वल रख दिया। ध्यान रखना यहाँ पर जो मैं कह रहा हूँ कि दोनों डायग्राम के परपेंडिकुलर जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है, लेकिन रेशियो हमें इक्वेट करना है। अब हम सबको एक ही फॉर्मेट में बना लेंगे, तो ये जो रूट थ्री है और ये वन है, तो ये दोनों इक्वेट कर जाएंगे, one equal to root three हो जाएगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं रूट थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, जब वन की वैल्यू रूट थ्री है तो रूट थ्री की वैल्यू क्या निकालोगे। देखो रूट थ्री को आप क्या कर सकते हो, वन इंटू रूट थ्री लिख सकते हो। तो मैंने रूट थ्री की वैल्यू निकाल रहा हूँ, तो ये कितना आ जाएगा, root three into root three हो जाएगा, क्योंकि वन की जगह पर रूट थ्री इंटू वन लिख सकता हूँ, तो वन की जगह मैंने रूट थ्री रख दिया, तो रूट थ्री मुझे थ्री मिल गया। तो यहाँ पर जो रूट थ्री लिखा है यहाँ पर मैं थ्री यूज करूंगा, यही चीज मैं आपको बताना चाह रहा था, ओके। अब ध्यान रखना कि ये आपका थ्री है और ये आपका कितना दिया है, वन दिया हुआ है, ओके। और टोटल जो इनके बीच में रोड की डिस्टेंस है वो आपको दी है हंड्रेड मीटर वाइट है, तो यहाँ पर हम हंड्रेड मीटर की बात करते हैं, ओके। अब देखो ये तीन है और ये एक है, तो ए से डी तक कितना हो जाएगा, थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा। अब देखो फोर रेशियो की वैल्यू कितनी दी है, हंड्रेड मीटर आपको, तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी फाइव आ गई आपकी, ओके। अब क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहा है कि हाइट ऑफ ईच पोल बताओ। अब देखो इस वाले ट्रायंगल के हिसाब से हमने इसको इक्वेट किया था बी डी ई के हिसाब से, तो इसको हमने क्या करा था, रूट थ्री के इक्वेट वन कर दिया था। तो आप क्या करो, इस रूट थ्री की वैल्यू निकाल दो, तो एक की वैल्यू पच्चीस है, तो रूट थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्वेंटी फाइव रूट थ्री। तो पोल की हाइट कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी आपकी पोल हाइट, और जिसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव रूट थ्री। क्योंकि जिस चीज के इक्वेट आपने कराया आपको उसी की वैल्यू भी निकालनी होगी। ये क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है, आपका SSC CHSL में पूछा गया है। ध्यान से इस क्वेश्चन को एक बार और आप, अ, वीडियो को रिपीट, अ, रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन के दोस्तों हम यहाँ पर बात करते हैं। इसमें कहा गया है a telegraph post is bent at a point above the ground due to a storm. मतलब कि कोई एक जो टेलीफोन वाला खंबा होता है वो लगा हुआ है, तो क्या हुआ कि आंधी आई और आंधी के कारण क्या हुआ कि वो अपनी जगह से टूटकर ऐसा हो गया। देखो पहले ऐसा था, फिर वो क्या हुआ कुछ इस फॉर्मेट में ऐसा हो गया, ठीक है, इस फॉर्मेट में बन गया। तो एक चीज कहा गया है कि ground at a distance of eight root three metres, मतलब कि ये वाली जो डिस्टेंस है ये आपको eight, eight root three metres दी है। एक आपको, अ, फुट पर एंगल ऑफ एलिवेशन भी दिया है थर्टी डिग्री का ये वाला। तो हम सारी वैल्यूज यहाँ पर रख ले रहे हैं, इस वाले को मैंने एक आपको रफ आइडिया बताया था, ओके। तो ये हमारा कितना है थर्टी डिग्री, और एक बड़ा सा जो पोल था वो कुछ इस फॉर्मेट में टूटकर ऐसा बन जाएगा, ओके।
तो ध्यान रखना है यहाँ पर कि जो पोल की अगर हाइट की बात होगी तो देखो पोल तो ऐसा सीधा था, लेकिन जब टूटा तो वो कुछ इस फॉर्मेट में बन गया। तो अगर आप इसको दोबारा से फोल्ड करोगे, इस वाले सिरे को अगर आप ऊपर उठाओगे तो फिर आप फिर से आपका ये पूरा पोल तैयार हो जाएगा। तो पोल की अगर मैं हाइट की बात करूँ तो इसको मैं नेमिंग कर दे रहा हूँ दोस्तों। इसको मैंने ए लिया और इसको मैंने बी ले लिया, इसको सी ले लिया। अगर मैं पोल की हाइट की बात करूँ, ठीक है, जो टेलीग्राफ पोस्ट है, ये जो बिजली, ये जो टेलीफोन वाला खंबा है, तो अगर आप इसकी हाइट की बात करोगे तो ये क्या हो जाएगा, ए बी तो होगा ही होगा साथ में, प्लस आपका ए सी, ये दोनों हो जाएगा, क्योंकि बड़ा सा था पोल, फिर जब आंधी आई तो ये कहीं बीच से टूटा और कुछ इस फॉर्मेट में बन गया। तो ये दोनों जो है ये कंप्लीट इसकी हाइट होंगे। ये कंसेप्ट इसलिए समझने है आपको, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और जो डिस्टेंस है वो कितनी, एट रूट थ्री, ये वाली डिस्टेंस है यहाँ पर। ओके, अब इस सबको मैं यहाँ पर जो रफ चीजें हैं इस कैलकुलेशन को मैं यहाँ पर हटा दे रहा हूँ। ओके, अब दोस्तों की टर्म देखना कि जब मैंने आपको सारे डायग्राम बताए थे तो ये आपका थर्टी था, तो साइन थर्टी की अगर बात की जाए, ठीक है, तो वो वन बाई टू होता है, पी बाई वी होता है, ठीक है, तो ये क्या है परपेंडिकुलर है, पी बाई एच होता है, तो ये परपेंडिकुलर है और हाइपोटेनस क्या होगा टू हो जाएगा, तो ये आपका रूट थ्री बन गया। ओके, तो यहाँ पर हमें ये चीज़ यहाँ पर पता चल जाएगी कि ये जो है कितना बन जाएगा, ये आपका रूट थ्री के फॉर्मेट में बन जाएगा, और ये चीज़ कितनी बन जाएगी, वन बन जाएगी, ये चीज़ आपकी टू बन जाएगी, वन टू रूट थ्री। ये रेशियो की केवल मैं बात कर रहा हूँ, और वैल्यू आपको बी से सी तक एट रूट थ्री दिया हुआ है। ठीक है, अब अगर आपसे हाइट ऑफ टेलीग्राफ पोस्ट की बात की जाएगी तो वन प्लस टू, ये आपको दोनों थ्री की वैल्यू अल्टीमेटली निकालनी होगी, ये ध्यान रखना। तो देखो रूट थ्री की जगह पर मैं क्या रख सकता हूँ, एट रूट थ्री रख सकता हूँ, तो मैं यहाँ पर इक्वेट करूंगा root three equal to eight root three हो गया। ठीक है, अब आपको थ्री की वैल्यू निकालनी है, तो थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री की वैल्यू आपकी आ जाएगी एट रूट थ्री, ठीक है, divide by root three into three, ये आपका बन जाएगा। अगर आपको root three equal to eight root three दिया, वन की वैल्यू निकालोगे तो eight root three divide by root three हो जाएगा, और तीन की निकाली तो तीन से मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पर। ओके, अब देखो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट हो गया, eight into three twenty four, तो जो टेलीग्राफ पोस्ट वो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों आप इसको बेस मेथड से बनाओगे तो सीरियसली ये क्वेश्चन बहुत ही बड़ा हो जाता है, लेकिन यही चीज़ है ट्रिकी जो है ये हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं। फोर्थ क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में देख लो क्या कहा गया है, a kite fly, a kite is flying at the height of 75 metre from the ground. Ground से 75 मीटर की हाइट पर कोई एक काइट जो है वो उड़ाई जा रही है, तो हम यहाँ क्या, क्या कहेंगे कि 75 मीटर जो है ये हाइट है। ओके, फिर कहा गया the string makes an angle theta, जो धागा है वो कितना थीटा एंगल बना रहा है, तो ये वाला आपका थीटा एंगल हो गया। अब इसमें थीटा में दिया है कॉट थीटा। अब देखो कॉट थीटा इक्वल टू कितना दिया है, एट डिवाइड बाई फिफ्टीन, ये रेशियो की टर्म्स में दिया हुआ है, ध्यान रखना है यहाँ पर। तो आपको मैंने बताया था कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो इसमें क्या था, साइन कॉस टेन, और टेन का अपोजिट कर दो कॉट हो जाएगा, तो कॉट थीटा क्या आपका होता है, बी डिवाइडेड बाई पी, मतलब कि बेस डिवाइडेड बाई परपेंडिकुलर होता है। तो देखो बेस क्या है आपका, ये है और परपेंडिकुलर ये है। तो यहाँ से अगर मैं रेशियो को लिखता हूँ तो बेस जो है वो कितना हमारा हो जाएगा, बेस डिवाइडेड बाई पी आ जाएगा, तो ये इसको हम बेस डिवाइड बाई पी कर देंगे, ठीक है, मतलब बेस डिवाइड बाई परपेंडिकुलर। तो बेस आपका आठ हो गया और परपेंडिकुलर कितना आपका हो गया, पंद्रह हो गया, ठीक है। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है assuming that there is no slack, मतलब कि कोई भी उसमें लूजनेस नहीं है, ढीलापन नहीं है जो धागा है उसकी लेंथ में। तो पूछा है कि string the length of the string is equal to, ठीक है, मतलब कि आपको ये चीज निकालनी है। अगर आप इसकी नेमिंग कर दो ए, ये है बी और ये है आपका सी, तो आपको ए सी पूछा गया है, ठीक है, ये आपको कैलकुलेट करना है। इसको कोई लोग लाइन ऑफ साइट भी कहते हैं, बहुत सारे नाम होते हैं, लेकिन अल्टीमेटली आपका स्ट्रिंग इज इक्वल टू पूछ रहा है, ठीक है, ए से सी तक ये आपका ये पूछा गया है। अब रेशियो की केवल मैं बात यहाँ पर कर रहा हूँ, देखो ये पंद्रह रेशियो आठ में बना था, तो पंद्रह रेशियो की वैल्यू कितनी है, पचहत्तर दी है, पंद्रह रेशियो बराबर कितना हो गया, पचहत्तर हो गया, एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच आ गई, ठीक है। पूछा क्या है, अब ध्यान रखना कि अगर आपको ये पता है कि ये पंद्रह रेशियो में है और ये आठ रेशियो में है, तो ये वाला किसमें हो जाएगा, ये ए सी स्क्वायर निकाल लो, पंद्रह स्क्वायर प्लस आठ स्क्वायर, पंद्रह स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है, आठ स्क्वायर चौसठ होता है, दो सौ पच्चीस में अगर आप सिक्सटी फोर को ऐड कर देते हो तो ये सेवनटीन का स्क्वायर बन जाता है। और वैसे भी हमें पता है ट्रिपलेट क्या होता है, ये आपका पंद्रह आठ सत्रह ये बनता है हमारा, ठीक है, तो इसको आप नोट डाउन कर ले, पंद्रह आठ सत्रह ट्रिपलेट बनता है, ये आपको याद हो जाना चाहिए। तो ये हमारा सत्रह हो गया, एसी निकालना है, इसका मतलब सत्रह रेशियो निकाल दो, तो एक की वैल्यू पाँच है, सत्रह की वैल्यू कितनी हो जाएगी, seven into five, seventeen into five that is eighty five metre. देखो रेशियो से क्वेश्चन स्टेप्स बिल्कुल विदाउट पेन एंड पेपर वाला क्वेश्चन हो गया। अब मुझे नहीं लग रहा है कि एग्जाम्स में आपको इवन पेन उठाने की भी जरूरत पड़ेगी, डायरेक्ट आप ऑप्शन देखेंगे तुरंत आंसर लगाएँगे अपने आप। ओके, फिफ्थ क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करते हैं। अब इसकी एक बार ध्यान देना, इसमें इसमें कहा गया कि an aeroplane when flying at a height of three one two five from the ground, मतलब कहा गया कि ये ग्राउंड है आपका और यहाँ से यहाँ पर थ्री वन टू फाइव मीटर की ऊंचाई पर एक एरोप्लेन यहाँ कहीं पर उड़ रहा है। फिर कहा गया है passes vertically below another planes at an instant, ठीक है, एक चीज ध्यान रखना कि इसके ऊपर से कोई एक एरोप्लेन निकल गया और ये एरोप्लेन बिलो है वहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर कोई एक एरोप्लेन ऐसे करके पास करता है और ये बिलो पर उड़ रहा है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। Below another planes at an instant when the angle of elevation of the two planes, अब ये डायग्राम बिल्कुल पीछे वाला बन गया जो अभी हमने क्वेश्चन की बात की थी, तो कुछ इस फॉर्मेट में आपका ये बनेगा। तो देखो यहाँ से यहाँ तक की अगर मैं हाइट की बात करूँ तो ये कितना है, थ्री वन टू फाइव। अब नेमिंग कर दे रहा हूँ मैं यहाँ पर, इसको मैंने सी ले लिया, इसको बी ले लिया और इसको मैंने ए ले लिया, और इस वाले पॉइंट को क्या है आप डी ले लो यहाँ पर। ओके, अब एंगल ऑफ एलिवेशन कितना दिए हुए हैं, 30 डिग्री और 60 डिग्री, तो ये आपका 30 बनता है, ठीक है, और ये आपका कितना बनता है, 60 बनता है। तो ये 30 है और ये आपका 90 है, तो 90 प्लस 30 कितना हुआ, 120, और ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, 60 डिग्री का बन जाएगा एंगल डी। इसी तरह से ये 90 है, ये पूरा 60 है, तो 90 प्लस 60 कितना हुआ, 150, और ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, 30 डिग्री का। ओके, अब क्या करता हूँ मैं, ए को ऊपर ले लेता हूँ, क्योंकि अभी तक जितने भी डायग्राम हमने कुछ अलग फॉर्मेट में बनाए थे, आप भी कहेंगे कि वो सारे डायग्राम आपके कुछ ऐसे बने थे। ओके, तो हम इस फॉर्मेट में ही इसको भी चेंज यहाँ पर कर लेते हैं। तो देखो ये आपका कुछ इस तरह से बनेगा, तो ये आपका ए पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा और बी पॉइंट आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, सी पॉइंट आपका यहाँ पर आ जाएगा और डी आपका यहाँ पर आ जाएगा। अब देखो एंगल डी कितना है, 60 दिया है, तो ये आपका 60 डिग्री हो गया, और एंगल जो सी है वो कितना दिया है, 30 डिग्री, ये आपका बन गया। अब जो चीजें मैंने आपको बताई थी, जस्ट आपके पास डायग्राम सारे बने होंगे। ओके, तो हम इनको बना लेते हैं। ये कुछ इस फॉर्मेट बनेगा। सबसे पहले हम अंदर वाले 60 की बात करेंगे, तो ये कितना बनेगा, ये आपका रूट थ्री बनेगा और ये आपका 1 बन जाएगा। एक चीज ध्यान रखना कि बी से डी तक आपको कितना दिया हुआ है, ये आपको दिया हुआ है 3125, ये आपका दिया हुआ है यहाँ पर। ओके, अब आप 30 की ए बी सी बड़े वाले ट्रायंगल की बात करोगे 30 की, तो ये आपका कितना होता है, ये हमारा निकल कर कितना आएगा, 3। ये चीजें मैंने आपको वहां पर बताई थी कि अगर आप सबसे बड़े वाले की बात करते हो तो आपका रूट थ्री बनता है और एक ये आपका बनता है 1 और रूट थ्री, तो 1 की वैल्यू कितनी, रूट थ्री दी, तो रूट थ्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 3 हो जाएगी, तो यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया, 3। अब ये 1 है और ये 3 है, तो ये वाला कितना हो जाएगा, बाय डिफॉल्ट ये आपका 2 हो जाएगा। समझ गए आप यहाँ पर। अब क्वेश्चन पूछ रहा है the distance between the two planes at a instant is, मतलब कि आपसे डिस्टेंस क्या पूछी गई है कि दो प्लेन की डिस्टेंस बेसिकली इसमें पूछा गया है। ओके, तो देखो डिस्टेंस अगर मुझे यहाँ पर कैलकुलेट करनी है दोस्तों, तो एक चीज आपसे ये वाली डिस्टेंस पूछी गई कि दो प्लेन के बीच में क्या डिस्टेंस बेसिकली बनेगी। तो आप ये देख लो कि डी से सी तक आपको ये दो रेशियो निकालना है अल्टीमेटली। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि एक रेशियो की वैल्यू कितनी है, 3125, और दो रेशियो कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा 6250 मीटर। डायरेक्टली एक लाइन का केवल क्वेश्चन है, अगर आपने डायग्राम बना लिया तब। अब ऐसे अगर आप बेस मेथड से सॉल्व करोगे तो आपको एक्स मानना पड़ेगा, काफी कुछ करना होगा। दोस्तों यहाँ पर height and distance की playlist दी है, आप इसको देख सकते हैं, और लोगों पर क्लिक करके चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। अदर कुछ playlist हैं, ये भी आपके लिए जरूरी है, आप इनको भी देख लें। फॉलो कर सकते हैं आप ट्विटर पर हमें, और हमारी वेबसाइट को रेगुलर विजिट करते रहें दोस्तों। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करें। Thank you friends, have a good.